हेलो नमस्कार, welcome to Inculcate Learning. KVS की पेडागोजी प्रिपेयर कर रहे हैं, उसमें आज का टॉपिक रहेगा creating partnership with community, industry and other neighbouring schools and higher education institutions, forming learning communities. Basically ये पूरा का पूरा टॉपिक जो है वो कॉन्सेप्चुअल है। आप एक बार सुन लेंगे इस डिस्कशन को तो आपके दिमाग में कुछ चीजें चली जाएंगी जिसकी वजह से कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन जो है वो आप सोल्व कर पाएंगे। ठीक है, so this is presented by me Ravina. अगर आपको वीडियोस इन्फॉर्मेटिव लग रही हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा InculcateLearning को and be consistent in your studies. रोज थोड़ा थोड़ा पढ़ते रहिए। किसी स्टूडेंट ने कमेंट किया था कि सीटेट जैसा ही जो है पेडागोजी का सिलेबस लग रहा है तो क्या अलग, मतलब ऐसे क्यों बोलते हैं केवीएस का लेवल अलग है या किस टाइप के क्वेश्चंस की बात होती है। सो, देखिए दो तीन चीजें अलग होती हैं। एक तो सीटेट में हमारे पास ऑलरेडी पीवाईक्यूज प्रेजेंट हैं, सो हम वहां से आइडिया ले सकते हैं और यूजुअली पीवाईक्यूज रिपीट हो जाते हैं। बट केवीएस में हमारे पास इतने सारे पीवाईक्यूज अवेलेबल नहीं है, यानी कि बहुत साल बाद पेपर हो रहा है अभी भी 18 के बाद, तो इतने ज्यादा पीवाईक्यूज हैं नहीं जिससे हमें आइडिया हो जाए कि किस तरीके की चीजें होंगी। प्लस कुछ ना कुछ नई टॉपिक्स जो है वो सिलेबस में इंट्रोड्यूस किए गए हैं जो कि कॉन्सेप्चुअल लेवल के हैं। सो हम ये बोल सकते हैं कि अगर फैक्चुअल लेवल की चीजें आई सो एफएलएन या थियरीज या इन सब चीजों में से आ सकते हैं, बट ओवरऑल पेपर कॉन्सेप्चुअल की साइड ज्यादा रहने की उम्मीद है। ओके, मैं ये नहीं कह रही ऐसा ही होगा, बट कॉन्सेप्चुअल की तरफ रहने की उम्मीद है बिकॉज आप एक टीचर हैं। सो रट्टाफिकेशन वाली चीजें मुझे पर्सनली नहीं लगता कि ज्यादा पूछी जाएंगी, बहुत रेयर होंगी, कुछ एक क्वेश्चंस आ सकते हैं स्टैटिक पोर्शन से भी, बट कॉन्सेप्चुअल लेवल पे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे जहां पे आपके डिसीजन मेकिंग या आपकी थॉट प्रोसेस कैसा है वो सारी चीजें जज होंगी। ओके, तो डिफरेंस है भाई, बिल्कुल डिफरेंस है केवीएस में और सीटेट में। सीटेट एक बिल्कुल कॉमन एंट्रेंस लेवल टेस्ट है, यहाँ पे आपने B.Ed भी की है और आप बिना पढ़े भी चले गए तो शायद आपका क्लियर हो जाए अगर आपने ठीक से B.Ed किया है तो, ठीक है। बट इसमें ऐसा नहीं चलेगा। प्लस यहाँ पे आपको सब्जेक्ट और वो चीजें भी बहुत डीप में जाएंगी, सो वो सब्जेक्ट वाइज भी अपना अच्छे तरीके से प्रिपेयर कर लीजिएगा। मैं फिर से कह रही हूँ, पैनिक करने की जरूरत नहीं है, एग्जाम होना ही था, पता ही था कि फरवरी एंड तक होगा, सो वही है अप्रोक्स अप्रोक्स डेट्स ना, 10 के बाद ही हो रहा है एग्जाम, सो इट्स ओके, आराम से तैयारी कीजिए। और चलिए अब शुरू करते हैं हमारा पार्टनरशिप जो है वो प्रोग्राम। <laughs> ठीक है, सो पार्टनरशिप की बात हो रही है जी, जहां पे भी मैं पार्टनरशिप की बात कर रही हूँ आप वहां पे स्कूल या फिर ये लगा लीजिए कि स्कूल की पार्टनरशिप कम्युनिटी के साथ लगा लीजिए या फिर Higher Education इंस्टीट्यूशन की पार्टनरशिप के साथ लगा लीजिए, कम्युनिटी के साथ लगा लीजिए। तो पॉइंट सिर्फ इतना सा है कि हमें पार्टनरशिप देखनी है एक जो हमारा Education के लेवल पे, चाहे वो स्कूल है चाहे हायर लेवल का इंस्टीट्यूशन है, कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है, उसकी हम कम्युनिटी के साथ पार्टिसिपेशन देखना चाह रहे हैं। ठीक है, कि कम पार्टनरशिप देखना चाह रहे हैं कि कम्युनिटी के साथ पार्टनरशिप करके क्या फायदा होगा, क्या चीजें सीखने को मिलेंगी या कैसे जो है इस रिलेशनशिप से हम कुछ सीख सकते हैं, कुछ यूटिलाइज कर सकते हैं। ठीक है, सो कोई भी स्कूल जो है वो इफेक्टिवली लंबे टाइम तक जो है फंक्शन नहीं कर सकता अगर कम्युनिटी इंटरेस्ट उसमें नहीं है। मतलब आप जहां, जहां आपका स्कूल है वहां पे आसपास के लोग उस स्कूल के बारे में क्या सोचते हैं, स्कूल का एनवायरनमेंट क्या है, ठीक है, तो वो पार्टिसिपेट करते हैं या नहीं, वहां के बच्चे आपके स्कूल में आ रहे हैं नहीं या नहीं, तो वो बहुत सारी चीजें अफेक्ट करेंगी इसको, ठीक है। सो अगर वो कम्युनिटी आपको सपोर्ट नहीं करेगी जो वहां पे रहते हैं, जहां पे आपका स्कूल है, सो उस कम्युनिटी की ना सपोर्ट की वजह से आपका स्कूल जो है वो ज्यादा दिन नहीं चलेगा, ठीक है। सो स्कूल और कम्युनिटी का रिलेशनशिप बहुत जरूरी हो जाता है। तो जो स्कूल और कम्युनिटी की पार्टनरशिप है या जो रिलेशनशिप है उसको हम कैसे यूटिलाइज कर सकते हैं? उसको हम यूटिलाइज कर सकते हैं कि हम एक्सपोज करें स्टूडेंट्स को to actual work situations in community, यानी आसपास कोई प्रोजेक्ट चल रहा है वहां ले गए, कोई इंडस्ट्री है वहां पे दिखा लिया बच्चों को कुछ ना कुछ, मतलब रियल लाइफ में सिचुएशंस कैसी होती हैं। देखिए एनसीएफ 2005 ने भी ये चीज बोली थी कि हमें लाइफ की सिचुएशंस के साथ क्या करना है और बच्चों को मैच करके चलना है, मतलब उनको इस तरीके की नॉलेज देनी है जो कि लर्निंग बाय डूइंग से हो, रियल लाइफ सिचुएशन से मैच करती हुई हो, ओके, यानी रियल लाइफ में काम आए वो चीजें। सो वही चीज यहाँ पे हो रही है कि अगर कम्युनिटी के साथ हमारा रिलेशनशिप अच्छा है, पार्टनरशिप बढ़िया है, सो हम क्या कर सकते हैं, जो हमारे स्टूडेंट्स हैं स्कूल में उनको एक्चुअल वर्क सिचुएशन जो चल रही हैं, चाहे कोई इंडस्ट्री हो गई या कोई और स्टार्टअप हो गया, कोई भी चीज हो गई, वहां पे हम real life actual work situation से क्या कर सकते हैं, उनको दिखा सकते हैं, एक्सपोज कर सकते हैं उनको। देन है जी help students develop positive attitudes and values in their relationship with community, और कम्युनिटी के साथ फिर वो रिलेटेबल भी फील करेंगे, जैसे जैसे कम्युनिटी के बारे में जानेंगे, वहां पे जाएंगे, वहां पे पार्टिसिपेट करेंगे कुछ चीजों में या देखेंगे चीजों को होते हुए, सो कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव एटीट्यूड और वैल्यूज जो हैं वो कम्युनिटी के लिए बच्चों में डेवलप हो जाएंगी। कई बार होता है ना कि आप जहां रहते हो वहां से आप इमोशनली भी अटैच हो जाते हो। आप ये बोलते हो कि नहीं यार, मतलब मान लो आप रहते तो हरियाणा में हो बट आपने दिल्ली से स्कूलिंग की है, सो आपको वो दिल्ली के स्कूल से या वहां से अटैचमेंट रहेगा कि मैं इस स्कूल से पढ़े थे, ठीक है। सो वो एक अटैचमेंट वहां के पर्टिकुलर एरिया से हो जाता है, तो वो कम्युनिटी से जो अटैचमेंट है, वो जो वैल्यू सिस्टम है वो थोड़ा सा अच्छा रहेगा वहां पे। Correlating and supplementing theoretical learning with real life experiences, जो मैंने फर्स्ट पॉइंट में भी आपको एक बेस लेवल पे बताया कि कोरिलेट कर रहे हैं आप जो आपने क्लास में थियरी पढ़ाई है। मान लो आपने क्लास में पढ़ाया कि दूध कैसे बनता है, दूध भैंस से या गाय से आएगा, देन बकरी ना बकरी बोल रही हूं मैं, जो उसमें पनीर वगैरह कैसे बनता है, या फिर जो चीजें होती है ना कि एक प्लांट में कैसे काम होता है, और मान लो आपके आसपास ही कोई जो है डेयरी का प्लांट है, तो आप वहां पे बच्चों को ले जा सकते हैं। सो वो कोरिलेट कर पाएंगे जो थ्योरेटिकल नॉलेज उन्होंने पढ़ी है वहां पे रियल लाइफ में उसको देख पाएंगे, तो रियल लाइफ एक्सपीरियंसेस से उसको कोरिलेट कर पाएंगे, ठीक है। तो ये फायदा हो जाएगा हमारा।
Enabling students to develop skills of observation, investigation, learning by doing, etc. So इसमें हम बच्चों की और भी स्किल्स डेवलप कर सकते हैं। जैसे हमने बच्चों को ले गए प्लांट में, हमने वहां से आने के बाद या वहां पे ही बाद में लास्ट में खड़ा करके सबसे पूछना शुरू किया कि क्या सीखने को मिला, क्या ऑब्जर्व किया, क्या चीजें देखी। सो वो चीज जो है वो उनमें ऑब्जर्वेशन की जो स्किल है वो डेवलप हो जाएगी वहां से, ठीक है। सो वो कुछ एक स्किल्स जो है वो जब हम कम्युनिटी के साथ बच्चों का पार्टिसिपेशन पार्टनरशिप करवाएंगे तो वहां से हमें कई स्किल्स हम बच्चों को सिखा सकते हैं। Developing communication skills among students. अब आप किसी कई जगह पे जा रहे हैं तो बच्चे क्यूरियस, आउट ऑफ क्यूरियोसिटी कुछ ना कुछ क्वेश्चंस पूछेंगे, कुछ ना कुछ बातचीत चल रही होगी, सो वो कम्युनिकेट करना सीखेंगे बिल्कुल अनजान लोग से भी या जो जिनको जानते भी नहीं है, तो वो एक आउट ऑफ क्यूरियोसिटी कम्युनिकेशन जो है उनका डेवलप हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि वो कुछ ना कुछ पूछेंगे, वहां से जवाब आएगा, फिर वो उनके और क्रॉस क्वेश्चंस होंगे, सो उस सबसे कम्युनिकेशन स्किल पे बहुत इफेक्ट पड़ेगा। देन है develop qualities of cooperation, self help या helping others, adjustment, tolerance, democratic values among the students. So इसकी वजह से जब आप कम्युनिटी के साथ बच्चों की पार्टनरशिप दिखा रहे हैं, सो उस टाइम पे क्या हो जाएगा, वो बहुत सारी क्वालिटीज या वैल्यू सिस्टम उनमें डेवलप होगा। देन है जी कुछ एक बेसिक अजम्पशंस हैं जब हम स्कूल कम्युनिटी रिलेशनशिप की बात करते हैं। जैसे स्कूल भी एक पार्ट है कम्युनिटी का, क्योंकि वो कम्युनिटी हम उस एरिया को बोल रहे हैं पर्टिकुलरली, बहुत सारे लोग वहां रहते हैं, सो उस कम्युनिटी के अंदर ही आपका स्कूल प्रेजेंट है। तो हम एक तरीके से बोल सकते हैं कि आपका जो स्कूल है, स्कूल का जो सिस्टम है वो एक सब सिस्टम या सब पार्ट है किसका, कम्युनिटी का। इट्स लाइक ये एक सेकेंड, ये हमारा क्या है, कम्युनिटी है, और यहाँ पे ये हमारा स्कूल है, ठीक है। तो वो स्कूल एक तरीके से पार्ट हो गया, बाकी यहाँ पे और चीजें हो गई, आपके घर हो गए या बाकी चीजें हो गई, ठीक है। तो स्कूल भी कम्युनिटी का ही एक पार्ट है, ये चीज आपको ध्यान रखनी चाहिए। And more development of community is possible through involvement of the school. और वहां पे मतलब बच्चे अगर अच्छा सीखेंगे, अच्छी स्किल्स उनमें डेवलप होंगी, या Higher Education इंस्टीट्यूशन है वहां पे, तो और स्किल लेवल थोड़े हाई लेवल पे स्किल्स डेवलपमेंट होगा, तो उसकी वजह से क्या हो जाएगा जी, पॉसिबिलिटी है कि कम्युनिटी में भी, क्योंकि आप जहां से सीखते हैं वहां पे वापस भी तो देना चाहते हैं ना, तो कम्युनिटी का डेवलपमेंट भी फिर वहां से आपको देखने को मिलेगा। यानी म्यूचुअल है ये चीजें, ऐसा नहीं है कि कम्युनिटी के साथ स्कूल की पार्टनरशिप में सिर्फ स्कूल को फायदा हो रहा है। ओके, देन है जी students knowledge, attitudes, skills, personality can be developed by involving them in community improvement work. Community को कैसे बेटर किया जाए, इंप्रूव किया जाए, उसमें हम स्टूडेंट्स को इन्वॉल्व कर सकते हैं, और जिसकी वजह से वो जो एम्पैथी, कंपैशन, नॉलेज, एटीट्यूड, कई तरीके की चीजें उनमें डेवलप होंगी, यानी एक ओवरऑल पर्सनैलिटी डेवलपमेंट उनका हमें देखने को मिलेगा। It is necessary to bring school and community closer to each other for their more effective functioning, because ये community है, ये school है, अगर ये दोनों correlation में काम नहीं करेंगे तो गड़बड़ हो जाएगी। तो effective functioning, चाहे वो community की हो चाहे वो school की हो, दोनों की इफेक्टिव फंक्शनिंग के लिए हमें उन दोनों में एक बढ़िया कोरिलेशन या एक अच्छा रिलेशनशिप पार्टनरशिप डेवलप करनी पड़ेगी। ठीक है, ये चीज मैंने अभी अभी बताई आपको कि रिलेशनशिप क्या है, ये स्कूल है, ये घर है और ये हमारा क्या है, कम्युनिटी है जी। सो कम्युनिटी का इफेक्ट इन दोनों पे पड़ेगा, इन, मतलब इंटर रिलेशनशिप आपको दिख रहा है यहाँ पे, तो सबका इफेक्ट एक दूसरे पे पड़ेगा, इंटरडिपेंडेंट है सारी चीजें। ठीक है, अब कुछ एक प्री रिक्विजिट है या कुछ एक चीजें हैं जो कि गुड स्कूल कम्युनिटी रिलेशनशिप के लिए अच्छी रहेंगी। ठीक है, जैसे school and other local agencies work together for the welfare of community. तो और अदर और जो लोकल एजेंसीज हैं, चाहे industry है, चाहे वो साइड वाला स्कूल है, आसपास के स्कूल्स हैं, सब लोग मिलके क्या करते हैं, जब वेलफेयर ऑफ कम्युनिटी के लिए काम करते हैं, कम्युनिटी के लिए कुछ अच्छा करते हैं, तो एक अच्छा रिलेशनशिप डेवलप होता है। Programs are designed in keeping mind children, youth and adults of the community. तो जो भी प्रोग्राम वहां पे चलाए जा रहे हैं, चाहे वो कम्युनिटी की तरफ से हो या स्कूल कोई प्रोग्राम चला रहा हो, तो वो सब लोगों को ध्यान में रखते हुए होने चाहिए, डिजाइन किए जाने चाहिए। Program is concerned with the needs and problems of the community. अगर आप स्कूल लेवल पे कोई प्रोग्राम चला रहे हैं और वो प्रोग्राम कम्युनिटी की प्रॉब्लम को कैसे सोल्व किया जाए या नीड्स को कैसे फुलफिल किया जाए, उससे रिलेटेड अगर है तो फिर बात ही क्या है, बढ़िया चीज हो जाएगी। School works towards maintaining better relationship with students parents. तो स्कूल भी इस तरीके इस तरफ काम करता है, because parents जो है वो भी एक तरीके से कम्युनिटी का पार्ट है। ठीक है, तो अगर मान लो स्कूल को कल को किसी और के साथ या किसी कंपनी के साथ पार्टनरशिप करनी पड़ी और उस कंपनी में आपके स्कूल के ही किसी बच्चे के पेरेंट्स हैं, सो वो आपके लिए हेल्पफुल हो जाएगा ना अगर कॉर्डियल रिलेशनशिप है तो। सो वो कॉर्डियल रिलेशनशिप पेरेंट्स के साथ बनाना भी जरूरी है। School uses community as a laboratory for observation and experimentation. तो जो चीजें आप थ्योरेटिकली स्कूल में सीखते हैं, कम्युनिटी में वो चीजें आप ऑब्जर्व करते हैं। तो एक तरीके से क्या हो गया, जो प्रैक्टिकल चीजें हैं वो आप कम्युनिटी में देख रहे हैं, तो हम बोल सकते हैं कि कम्युनिटी जो है वो स्कूल के लिए एक लैब का ही काम कर रही है। किस कि, किस तरीके की लैब, अब यहाँ साइंस के एक्सपेरिमेंट्स तो नहीं हो रहे, बट आप जो रियल लाइफ में चीजें हो रही है वो ऑब्जर्व कर सकते हैं, एक्सपेरिमेंट्स कर सकते हैं उनके ऊपर। ठीक है, school is used for common community purposes, events, functions. So बहुत बार ऐसा भी देखा होगा आपने कि जो गांव में स्कूल होते हैं, स्पेसिफिकली गांव में, तो वहां पे क्या होता है कि अगर वो गांव का स्कूल मान लो संडे है, बंद है स्कूल, सो उस दिन जो है कोई ना कोई अगर वहां इवेंट है, किसी की शादी है, बारात रुक गई, तो वो सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी। यानी कम्युनिटी पर्पज के लिए स्कूल का भी यूज हो रहा है। Children, parents, teachers cooperate wholeheartedly for participation in school programs and उल्टा भी, यानी कि टीचर्स जो है वो भी पार्टिसिपेट करेंगे कम्युनिटी अफेयर्स में। सो ओवरऑल यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है कि कम्युनिटी और जो स्कूल है दोनों तरफ से क्या हो रहे हैं, एफर्ट्स हो रहे हैं। ठीक है, अब ये रिलेशनशिप हम कैसे डेवलप करेंगे, जो मैंने अभी आपको बताया कि मान लो आपने कहीं विजिट कर ली, कहीं पे कोई प्लांट दिखाने ले गए आसपास अगर है तो, तो पर्सनल विजिट से, या जो कम्युनिटी का स्ट्रक्चर कैसा है, वहां के लीडर्स कैसे हैं, उनको समझ के आप जो है एक अच्छा रिलेशन डेवलप कर सकते हैं। Understanding the people of widely varying backgrounds, वहां के लोगों का बैकग्राउंड कैसा है, इन सब वजह से आप एक कॉर्डियल स्कूल और होम रिलेशनशिप स्थापित कर सकते हैं, ठीक है। यानी कम्युनिटी, अगर होम भी तो कम्युनिटी में ही आ गया ना, जो हमने अभी अभी पढ़ा। सो होम के साथ भी एक अच्छा रिलेशनशिप होना जरूरी है, यानी पेरेंट्स के साथ एक अच्छा रिलेशनशिप स्कूल का होना जरूरी है। ओके, सो अगर पेरेंट्स के साथ अच्छा होगा तो ऑटोमेटिकली कम्युनिटी के साथ भी बेटर चीजें आपको देखने को मिलेंगी। कोलैबोरेशन कर सकते हैं आप अदर एजेंसीज के साथ जो कि चिल्ड्रन वेलफेयर में क्या हो, इंटरेस्टेड हो। सो ये बहुत इसी तरीके के और भी बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, एग्जाम्पल्स हो सकते हैं जो हम लेके चल सकते हैं। तो हमें आइडिया होना चाहिए कि कोई अगर एग्जाम्पल हमें दिया गया है सो उसमें किस तरीके की बात हो रही है, क्या एक अच्छा रिलेशनशिप शो कर रखा है कम्युनिटी और स्कूल का, या कुछ गड़बड़ है, या क्या पूछा जा रहा है, क्या बताया जा रहा है, वो देख लीजिएगा एक बार, ठीक है। अब ऐसे ही स्कूल और industry की पार्टनरशिप की बात बोली गई है कि स्कूल और industry. अब industry में एक तो हो सकता है बहुत बड़े लेवल की हो, एक हो सकता है लोकल लेवल की कंपनी हो या industry हो, ठीक है। तो कई चीजें हो सकती है, कई एस्पेक्ट्स हो सकते हैं इस टॉपिक के, इसीलिए इसको कॉन्सेप्चुअल टॉपिक बोल रही हूं मैं बार बार। रीजन क्या है स्कूल और industry. अब चलिए स्कूल और industry में पार्टनरशिप क्यों चाहिए हमें, वो देखना है हमें। सो अ स्कूल industry partnership कब होगी, जब स्कूल या फिर लोकल बिजनेस दोनों मिलके अपने रिसोर्सेज को शेयर करेंगे। मान लो आपने दूसरे किसी स्कूल के साथ पार्टनरशिप करनी है, नेबरिंग स्कूल के साथ, सो वहां पे भी यही होगा ना कि चलो ठीक है स्कूल ए है और स्कूल बी है, दोनों जो है 500 मीटर की दूरी पे हैं। अब पॉइंट क्या है कि ए स्कूल में जो है वो लैब्स नहीं है, ठीक है, बट बी स्कूल में बहुत अच्छी डेवलप्ड लैब्स हैं, ठीक है। बट हो सकता है कि ए स्कूल में प्लेग्राउंड बहुत बड़ा है, बहुत बढ़िया बढ़िया प्लेग्राउंड है, ठीक है, बट बी में नहीं है वो प्लेग्राउंड, क्योंकि उन्होंने लैब्स और बाकी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने में सारी चीजें, सारा स्पेस जो है वो दे दिया। सो, यहाँ पे ए और बी जो दोनों स्कूल्स हैं, नेबरिंग स्कूल्स, वो भी कम्युनिकेट कर सकते हैं, वो भी पार्टनरशिप कर सकते हैं कि ए जो है वो अपना प्लेग्राउंड बच्चों को बी वालों को अवेलेबिलिटी कराएगा जो पीरियड, उनका जो गेम का पीरियड होता है उसके दौरान, प्लस ए वालों की जो लैब का एक्सपेरिमेंट वाला पार्ट रहेगा वो बी वालों के साथ रहेगा। सो, वो कोलैबोरेशन, पार्टनरशिप दोनों तरफ से आपको देखने को मिलेगी जब म्यूचुअल कोई चीज हो। एक तरफ से बहुत रेयर कभी होगा कि किसी ने डोनेट कर दिया, बट वो डोनेशन में भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ रीजन होता है। तो म्यूचुअल चीजें, पार्टनरशिप हमेशा क्या होगी, आपको म्यूचुअल दिखाई देगी, ठीक है। सो ऐसे ही स्कूल की या फिर किसी यूनिवर्सिटी की यूनिवर्सिटी के साथ हो सकती है पार्टनरशिप। सो इस सारे जो सारा का सारा टॉपिक हमें दे रखा है, मेंशन कर रखा है, उसमें सारा का सारा फंडा है पार्टनरशिप का, ठीक है। और वो पार्टनरशिप किसी में भी हो सकती है, वो स्कूल और कम्युनिटी में हो सकती है, वो यूनिवर्सिटी और कम्युनिटी में हो सकती है, वो स्कूल टू स्कूल हो सकती है, वो यूनिवर्सिटी टू यूनिवर्सिटी भी हो सकती है, या वो स्कूल से यूनिवर्सिटी भी हो सकती है, ठीक है, कुछ केसेस में। सो वो सारी चीजें हमें देखनी पड़ेंगी कि पार्टनरशिप की जब हम बात कर रहे हैं <clears throat> तो उस टाइम पे क्या हो रहा है कि हम म्यूचुअल फायदे की बात कर रहे हैं, म्यूचुअल बेनिफिट की बात कर रहे हैं, ठीक है। यानी इस बच्चों का भी बेनिफिट होना चाहिए, प्लस अगर कोई industry है तो उनका भी कुछ ना कुछ वहां पे फायदा आपको देखने को मिलेगा।
अब industry आपको क्या देगी, मतलब जो लोकल बिजनेस या जो कंपनी है जिसके साथ आपने पार्टनरशिप आप चाह रहे हैं बीइंग अ स्कूल करना, सो उससे आपको क्या मिलेगा? अब या तो मॉनेटरी डोनेशन मिल सकता है, या time to time local professional के साथ वो कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, या हो सकता है वो आपको कुछ एक इक्विपमेंट्स डोनेट कर दें, या इंटर्नशिप ऑफर कर दें आपके कुछ बच्चों को, या फिर हो सकता है मेंटोरशिप ऑफर कर दें, वहाँ से आपको कोई पढ़ाने आ जाए, ठीक है। सो ये मतलब डिपेंड करेगा कि क्या तो वो बिजनेस आपको ऑफर कर सकता है या फिर आपको क्या चाहिए है उससे, ठीक है। सो उन चीजों पे डिपेंड करेगा कि स्कूल की नीड्स क्या है प्लस उस बिजनेस के पास आपको ऑफर करने के लिए क्या है। अब कपड़े की अगर कोई industry है तो अब वो कपड़े तो डोनेट करने से रहे, इक्विपमेंट तो इक्विपमेंट वाली अलग हो गई। सो it depends कि आपकी वो कंपनी कौन सी है जिसके साथ आप पार्टनरशिप कर रहे हैं, प्लस हो सकता है कपड़े वाली में भी हम होम साइंस के बच्चों को इंटर्नशिप दिलवा दें, ठीक है। सो वो डिपेंड करेगा कि स्कूल की नीड्स क्या है, ठीक है जी। सो वो उस पर पार्टनरशिप आपकी निर्भर करेगी। Then आता है कि कंपनी क्या कंट्रीब्यूट कर सकती है। अब एक चीज तो हमने देख ली कि कंपनी हो सकता है डोनेशन कंट्रीब्यूट कर दे, ठीक है। तो कंपनी के रिसोर्सेज किस तरीके के हैं, क्या उसके पास ऑफर करने को है, वो कंपनी अपनी तरफ से ऑफर करेगी। फॉर एग्जाम्पल स्कूल में टीम अप करके क्या करवा दिया, एक लैब एक्सपेरिमेंट या वर्कशॉप करवा दी या इक्विपमेंट्स डोनेट कर दिए, जो हमने अभी अभी बात की। कुछ एक कंपनीज जो है वो मेंटोरशिप प्रोग्राम्स जो है वो ऑफर कर देती हैं, ठीक है। तो स्कूल्स तो हमेशा हैप्पी रहेंगे क्योंकि उनको कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ मामले में क्या मिल रही है, एक एडिशनल सपोर्ट मिल रही है, प्लस उनके कनेक्शंस बन रहे हैं। देखा जाए तो मतलब कंपनी के लोकल यूथ के साथ कनेक्शन बन रहे हैं, प्रोफेशनल्स के बन रहे हैं, सो वो ओवरऑल कहीं ना कहीं बेनिफिशियल आपको देखने को मिलेगा। लेकिन अब कंपनी को क्या मिल रहा है इससे, वो भी तो देखना पड़ेगा ना, क्योंकि म्यूचुअल पार्टनरशिप की बात कर रहे हैं। तो वो जो बिजनेस है जिसने पार्टनर किया है, स्कूल के साथ पार्टनरशिप की है, वो क्या गेन कर रहा है, ठीक है। सो वो एक तो ये चीज रहेगी कि पर्टिकुलर स्किल्स बच्चों को प्रोवाइड करवा रहे हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है ना कि आप का जो बिजनेस है वैसी स्किल बच्चों में नहीं होती, क्योंकि स्कूल में या कॉलेज में अलग चीजें पढ़ाई जाती हैं, प्लस आपकी कंपनी में अलग चीजों की रिक्वायरमेंट है। इसीलिए वो जो गैप आ रहा है ना आपका, जॉब्स नहीं मिल रही है वाली सिचुएशन, वो इसीलिए आ रहा है क्योंकि बच्चों को स्कूल में तो कुछ और ही पढ़ाया गया था, कॉलेज में कुछ और ही पढ़ाया गया था, जो कि एप्लीकेबल नहीं हो रहा है या काम नहीं आ रहा है उस industry वाले लोगों के, तो वो कैसे जॉब दें उनको ना। अगर जॉब भी देंगे तो फिर उनको पाँच छह महीने उनको इंटर्नशिप करके या कुछ ना कुछ करके उनको स्किल सिखानी पड़ेंगी, तो वो जो स्किल सिखाने वाला काम था वो अब यहाँ पे स्कूल या कॉलेज में ही कर देंगे वो, ठीक है। सो वो जो पर्टिकुलर स्किल्स है वो बच्चों में डेवलप कर दी जाएँगी यहीं पे, ओके, ताकि उनको फर्दर आगे चल के क्या मिल जाए, अपने वर्किंग मतलब काम के लिए फॉर वर्क फोर्स मिल जाए, वर्कर्स मिल जाए, ठीक है। एडिशनली अब आप देखिए ना, कोई कंपनी अगर पार्टिसिपेट कर रही है या डोनेट कर रही है स्कूल में और सबको पता है, पेरेंट्स को पता है कि अच्छा ये वाली कंपनी कर रही है, सो उस कंपनी की भी तो एक अच्छी इमेज बनेगी ना, तो कम्युनिटी में एक अच्छी इमेज बनेगी उस कंपनी की, जिसकी वजह से उनका भी एक पॉजिटिव एटीट्यूड जो है वो सबके सामने आएगा, ठीक है। सो इस तरीके की चीजें हैं ओवरऑल अगर हम बात करें, सो ये पार्टनरशिप मैंने बोला आपको कम्युनिटी के साथ भी हो सकती है, स्कूल की industry के साथ हो सकती है, स्कूल की स्कूल की स्कूल के साथ भी हो सकती है, या Higher Education इंस्टीट्यूशन के साथ भी हो सकती है।
ओवरऑल मिलके हम एक लर्निंग कम्युनिटी बना रहे हैं, ठीक है। यानी वो हमने पढ़ा था ना लीडरशिप मॉडल में लर्निंग फॉर ऑल, तो उसके अंदर सबको सीखने का मौका मिल रहा था जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं। सो वैसा ही कुछ आपको यहाँ देखने को मिलेगा, ठीक है जी। सो ये हो गया हमारा ये वाला topic complete and this was all about today. कुछ समझ नहीं आया हो, कुछ कंफ्यूजन हो, सो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। Thank you so much for watching. Be happy, keep smiling, don't panic, मतलब धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा काम करते रहिए, हो जाएंगी चीजें, ठीक है। Be calm and be patient, क्योंकि पेशेंस अगर आप रखेंगे तो बहुत कुछ आपको मिलेगा, उसकी टेंशन मत लीजिए, क्योंकि आपने पढ़ा है तो वो कहीं ना कहीं तो काम आ ही जाएगा, ठीक है। चलिए जी, तो this was all about today. Thank you so much for watching. Subscribe कर दीजिएगा InculcateLearning को, बिकॉज सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। Thank you.